तो आज हम बनाएँगे मसालेदार मटर पुलाव। आपने सादा मटर पुलाव तो बहुत बार बनाया होगा, लेकिन एक बार आप मसालेदार मटर पुलाव बना के देखिए, खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। और आप इसे बच्चों के टिफ़िन के लिए या फिर लंच या डिनर के लिए भी बना सकते हैं। तो चलिए इस रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पे मैंने पैन पे एक बड़ा चम्मच ऑयल ले लिया है और हाफ़ टेबल स्पून जीरा, एक दालचीनी, एक बड़ी इलायची, दो छोटी इलायची, चार लौंग और एक स्टार और यहाँ पे मैंने एक तेज़पत्ता ले लिया और अब हम इसे 10 से 20 सेकंड के लिए इसे फ्राई कर लेंगे और अभी अच्छे से फ्राई हो चुका है और यहाँ पे मैंने एक बड़ा प्याज ले लिया है जिसे बारीक कट कर लिया है और अब हम इसे अच्छा गोल्डन कलर आने तक हम इसे फ्राई कर लेंगे। और अब आप देख सकते हैं ये बहुत अच्छे से फ्राई हो चुका है। तो यहाँ पे मैंने एक टमाटर ले लिया जिसका प्यूरी तैयार कर लिया, हम इसे इसमें डाल देंगे और यहाँ पे मैंने one table spoon ginger garlic का पेस्ट ले लिया, हम इसे भी डाल देंगे और अब इसे भी अच्छे से फ्राई कर लेंगे। और अब आप देख सकते हैं टमाटर भी बहुत अच्छे से फ्राई हो चुका है। तो यहाँ पे मैंने कुछ मसाले ले लिए हैं, जैसे वन टेबल स्पून लाल मिर्च पाउडर, वन टेबल स्पून धनिया पाउडर, हाफ़ टेबल स्पून जीरा पाउडर, टू थर्ड टेबल स्पून हल्दी पाउडर और वन टेबल स्पून नमक। और यहाँ पे मैंने एक कप मटर ले लिया है और अब हम इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे वन मिनट तक फ्राई कर लेंगे। आप ध्यान रखें कि मटर जो है ज़्यादा नहीं फ्राई होना चाहिए क्योंकि हम इसे राइस के साथ भी पकाएँगे। और अब यहाँ पे वन मिनट हो चुके हैं और यहाँ पे मैंने वन कप राइस को अच्छे से वॉश करके ले लिया है और वन कप राइस में मैंने दो कप पानी लिया है और इसे आधे घंटे के लिए मैंने भिगो के रख लिया था। और अब हम इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसमें बॉयल आने देंगे। और अब ये उबलना स्टार्ट हो गया है तो यहाँ पे मैंने हाफ़ टेबल स्पून गरम मसाला ले लिया है, हम इसे इसमें डाल देंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और अब हम इसे लो फ्लेम पे 15 मिनट्स के लिए ढक के पकने देंगे। और यहाँ पे मैंने 15 मिनट्स के बाद गैस का फ्लेम ऑफ कर दिया था और इसे और 15 मिनट्स के लिए मैंने रेस्ट के लिए रख दिया था। और अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और अब आप देख सकते हैं यहाँ पे पुलाव जो है कितना खिला खिला बना हुआ है। तो आप भी इसे एक बार ज़रूर ट्राई करें और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।